Hello students, welcome to my channel. तो मेरे पास अब जितने क्वेश्चन पेपर जो मैंने सॉल्व करके रखे हुए हैं वो मैं आज आपके साथ सारे शेयर करूँगी। कुछ लोगों को हेल्प हो रहा है तो कुछ लोगों का रिक्वेस्ट आया है कि अपलोड करने के लिए, तो ये थोड़ा लंबा होने वाला है आज का वीडियो, बट एक बार आप ज़रूर देखिए, आपको हेल्प होगा। तो इसका हम स्टार्ट करेंगे थर्टीन से। इसमें मिक्स है, ऐसा नहीं है कि ईयर वाइज दिया हुआ है, ये ऐसे टू थाउजेंड सेवनटीन का है, ठीक है, बट इसमें ये पूरा मेरा मिक्स है, तो इसीलिए मैं आपको पूरा फर्स्ट नंबर वन से नहीं दिखा पा रही हूँ, बट इसमें क्वेश्चन बहुत सारे और सारे सॉल्व है, तो आपको एक बार पढ़ने से माइंड में रहेगा। तो थर्टीन क्वेश्चन का आंसर है आपका डी, इद्दत के बारे में पूछा गया है, और फोर्टीन का है ए, और फिफ्टीन का है सी, और सिक्सटीन का है ए। मैं इतना थोड़ा होल्ड करके रख रही हूँ ताकि आपको पढ़ने में इजी हो। तो ये वाला इन सेवनटीन का है आंसर सी, एटीन का है आपका डी, उसके बाद नाइनटीन का है आपका डी, ट्वेंटी का है ए। ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है जो हमने कॉलेज में पढ़े हैं, बहुत कॉमन कॉमन क्वेश्चन, ऐसे इजी भी आते हैं, बट आपके नॉलेज में कभी-कभी क्या होता है कि आप भूल जाते हैं, या याद भी रहता है बट भूल जाते हैं, पता रहता है बट भूल जाते हैं, तो इसीलिए इसको एक बार रिवाइज करें। यहाँ पे हम लोग देख लेंगे twenty one, twenty two, twenty three. तो ट्वेंटी वन का है आपका सिक्सटी फाइव ईयर्स, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के जज का रिटायरमेंट का age. Criminal procedure code is a subject of concurrent list, ठीक है। अब bailable and non bailable offence has defined in section two A of C R P C. तो ट्वेंटी वन का डी, ट्वेंटी टू का ए, ट्वेंटी थ्री का ए। ट्वेंटी फोर का है आपका डी, स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव का आंसर है आपका सी।
ट्वेंटी सिक्स का आंसर है आपका ए। ट्वेंटी सेवन का है ए। ट्वेंटी एट का है ए। ठीक है, मैं इतना टाइम दे रही हूँ कि ताकि आप क्वेश्चन पढ़ के आंसर देख सके। ठीक है, उसके बाद ट्वेंटी नाइन का है आपका, देख लीजिए, under section one nine nine one ninety of criminal procedure code, तो आंसर है बी। थर्टी का है सी। थर्टी वन का है बी सेक्शन सी सिक्स। उसके बाद थर्टी टू का है ए। थर्टी थ्री रीड करें, उसका आंसर है सी। थर्टी फोर का बी। होप इतना टाइम आपको मिल रहा है कि रीड करके आप आंसर भी देख सके। थर्टी फाइव का है सी। थर्टी सिक्स का है आपका डी। ठीक है, थर्टी सेवन का है सी। थर्टी एट का है बी। थर्टी नाइन का है ए। तो ये देखिए आपने, ये कंटिन्यू क्वेश्चन जो है यहाँ एडवोकेट एक्ट, एक्ट से है यहाँ पे। तो देखिए इस तरह से भी क्वेश्चन आते हैं, एडवोकेट एक्ट से भी आते हैं। जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है वो सारे क्वेश्चन आएंगे, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट से देते हैं क्वेश्चन वो लोग। फोर्टी का है डी। फोर्टी वन का है ए। फोर्टी टू का है डी। ठीक है, फोर्टी थ्री का है ए। फोर्टी फोर का है डी। अब फोर्टी फाइव का क्वेश्चन पढ़ ले और फोर्टी कितना हमने देखा, फोर्टी फाइव का आंसर है आपका सी। ठीक है, फोर्टी सिक्स का है बी।
फोर्टी सेवन का है सी। मेना, मेनुका गांधी केस बहुत फेमस है, ये हमने फर्स्ट ईयर से ही पढ़ा है इसको, बहुत सारे पेपर भी किए हैं इस पे, टॉप टॉपिक्स भी, टॉपिक्स इसके सेमिनार पेपर, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, क्योंकि केस तो सबको याद रहता है मेनुका गांधी मेनुका गांधी, बट किस चीज़ से रिलेटेड था, क्या था केस में, ये थोड़ा भूल जाते हैं इसीलिए। और 48 का है ए, ठीक है। अभी तक which of the following can be claim article 19 of the constitution, इसका है 49 का है सी, ओनली सिटीजन्स, और 50 का है सी, 50 का है आपका आंसर सी, ठीक है। 51 का है और फिफ्टी टू, फिफ्टी वन का है सी, 52 का है बी, 53 का है सी, 54 का है सी, 55 का है बी, ठीक है। अब ले लेते हैं 56 का। 56 का है हमारा ये Visakha, Visakha versus state of Rajasthan भी बहुत फेमस केस है, ये आप सबने और मैंने भी पढ़ा है, तो इसका आंसर है ए। 57 का आंसर है बी। 58 का है आपका डी। 59 का है डी। तो इतना मैं रख रही हूँ कैमरा इतना देर तक एक क्वेश्चन पे, ताकि आप पढ़ के आंसर भी देख सके आराम से। 60 का है डी। 61 पे आते हैं, 61 का है ए, ठीक है। उसके बाद 62 का है डी, 63 का है ए, 64 का है ए, 65 का है ए, 66 का क्वेश्चन देख लेते हैं, होप आपने पढ़ लिया। 66 का आंसर है आपका डी, और 67 का है सी, 68 का है बी, 69 का है डी, 70 का है डी, 71 का है ए और 72 का है आपका सी, 73 का है ए, 74 का है ए, 75 का है ए, 76 का है डी, 77 का है सी, ठीक है। 78 का है सी, 79 का है डी, 80 का है बी। उसके बाद 81 का है आपका सी, 82 का है ए, 83 का है सी, 84 का है ए, 85 का है डी, 86 का बी, 87 का सी, 88 का सी, 89 का है ए, 90 का है ए, ठीक है, 91 का है डी, 92 का है सी, 93 का आपका आंसर है सी, 94 का है डी, 95 का है बी, 96 का है बी, 97 का है डी। अब 98 का देख लेते हैं। 98 का है आपका डी, ठीक है। 99 का है, इसका ये क्वेश्चन हर बार देखा है मैंने, income tax was enacted in 1961, ये वाला इनकम टैक्स का नहीं, ये ध्यान में रखें आप। तो 99 का है बी और फाइनली 100 का है हमारा डी, ठीक है। तो चलिए अब दूसरा पेपर देखते हैं। यहाँ ये है आपका 1 से ही है, तो 1 का आंसर हो गया आपका ए, सेक्शन सिक्स, ये सेक्शन सिक्स बोल रही हूँ, बी, क्वेश्चन बी का आंसर है ए। क्वेश्चन थ्री का आंसर है आपका बी। क्वेश्चन फोर का आंसर है आपका, मतलब इसमें डी होगा आंसर। ये मैंने ए बी दोनों लगाया हुआ है, बट आंसर वही बोथ बोलकर ए एंड बी करके, तो डी होगा आंसर, ठीक है। और फाइव का है आपका B, if women sentence found in high court order, हाँ आपका ये बी है, ठीक है, ये भी पढ़ लें आप। सेक्शन बी, ठीक है। और हाँ, जैसे ये क्वेश्चन आए अगर, ठीक है, तो इस क्वेश्चन को ढूंढना कैसे है अब आपको, तो आपको क्या करना है, जैसे ये वाले सेक्शन वाले जो आए ना क्वेश्चन, तो आपको वहाँ पे क्या करना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है कि ये इसका क्लासिफिकेशन से नहीं ढूंढना है, आपको सीधे क्या करना है, सेक्शन दिया हुआ सेक्शन सिक्स में जाएं, उसके बाद डायरेक्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। वैसे ही जैसे यहाँ पे दिया हुआ ना सी आर पी सी ऐसे करके, तो क्वेश्चन जब पूछे ना तो क्वेश्चन पे ना जाए, सीधा आप सेक्शन से ढूंढना शुरू करें, कंटेंट में होगा, आपको आंसर खुद ब खुद मिल जाएगा। जो ऊपर में क्वेश्चन पूछा हुआ है आप सेक्शन एक देखेंगे तो आपको सीधे मिल जाएगा कि इस सेक्शन में क्या क्या लिखा हुआ है, आपको सेक्शन से सारा क्लियर हो जाएगा। तो आप बेयर एक्ट में अगर ढूंढते हो अंदर जाके तो फिर लेट हो जाएगा आपको। तो ये एक ट्रिक है, याद रखें एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो शायद हमने सेवन किया है, हाँ सेवन देख लेते हैं। सेवन का हमारा क्वेश्चन का आंसर है डी, ठीक है, और एट का है ए, उसके बाद नाइन का है आपका बी, टेन का है आपका ए और इलेवन का है आपका सी। तो कुछ देर तक मैंने दोनों आंसर को यहीं पे रखा हुआ है कैमरे के, यहीं पे चेंज नहीं कर रही हूँ पेज भी। चलिए इतनी देर में आपने पढ़ लिया होगा शायद। तो ट्वेल्व का आंसर है आपका, क्वेश्चन आप पढ़ ले मेरे साथ ही, आपको इजी रहेगा। तो आंसर है ए, और थर्टीन का है सी, ठीक है। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ फोर्टीन एंड फिफ्टीन। फोर्टीन का आंसर है आपका ए और फिफ्टीन का है बी, ठीक है। और फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन यहाँ पे दिखा रही हूँ। फिफ्टीन का है आपका बी, सिक्सटीन का है डी और सेवनटीन क्वेश्चन पढ़ ले।
सेवनटीन का है आपका ए, ठीक है, अभी तक आपको समझ आ गया होगा। एटीन का है बी। नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन को देख लेते हैं, ठीक है। तो नाइनटीन का आपका है सी, ट्वेंटी का है बी, ट्वेंटी वन का है ए, ओके। ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी टू का है डी, ट्वेंटी थ्री का है सी। अब देख लेते हैं ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का है आपका डी, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का है ए, ट्वेंटी सिक्स का है आपका सी, ट्वेंटी सेवन का है आपका, पहले पढ़ ले क्वेश्चन, बी, ठीक है। ऐसे एग्जाम्पल्स ना ध्यान में रखा करें, ऐसे एग्जाम्पल्स बहुत देते हैं वो लोग घुमा फिरा के, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स बहुत अच्छे, ये मतलब इम्पोर्टेंट होते हैं। उसके बाद ट्वेंटी एट का है सी, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन पढ़ ले, इसका है ट्वेंटी नाइन का सी। अब देख लेते हैं थर्टी का, थर्टी का है ए, थर्टी वन का है हमारा सी, थर्टी फाइव, थर्टी टू का देख लेते हैं, थर्टी टू का है आपका ए, ठीक है। उसके बाद आते हैं थर्टी थ्री पे, तो ये मॉर्गेज है, इसका आंसर सी, थर्टी थ्री का आंसर होगा आपका सी, ठीक है। होप आपने पढ़ लिया होगा अच्छे से। अब आते हैं थर्टी फोर पे, थर्टी फोर का आंसर है आपका डी। थर्टी फाइव भी देख लेते हैं, थर्टी फाइव का आंसर है आपका ए, थर्टी सिक्स का आंसर है बी, थर्टी सेवन का आंसर है ए, थर्टी एट का आंसर है आपका सी, थर्टी नाइन का आंसर है आपका बी। फोर्टी का है डी। फोर्टी वन, फोर्टी टू देख लेते हैं। फोर्टी वन का है ए, फोर्टी टू का है आपका डी, ठीक है। और ये रहा फोर्टी थ्री का क्वेश्चन। तो फोर्टी कितना थ्री का आंसर है आपका ए। फोर्टी फोर का देख लेते हैं। फोर्टी फोर का है सी, फोर्टी फाइव का है बी, फोर्टी सिक्स का और फोर्टी सेवन ये नहीं लगाया हुआ है, इसे छोड़ देते हैं। ये शायद कुछ प्रॉब्लम हो गया था, मैंने किया नहीं था इसको, किया नहीं था इन सेंस कि उसमें ये दिया नहीं हुआ था आंसर इसका, तो मैंने फिर किया भी नहीं। तो आप भी <laughs> रहने दे, या तो फिर आप देख ले, अगर आंसर सही होता है तो कर ले इसका। सो सॉरी इसके लिए। बाकी देखते हैं फोर्टी एट, फोर्टी एट का है आपका बी, ठीक है। अब देखते हैं फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का है आपका बी। फिफ्टी का आंसर है आपका बी। फिफ्टी वन का है डी, ठीक है। और फिफ्टी टू का है सी, और फिफ्टी थ्री और फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी थ्री का आंसर है सी और फिफ्टी फोर का आंसर है बी। तो ये जो भी राइट लगे हुए हैं वही है आंसर। बाई चांस मैं वीडियो कंटिन्यू बना रही हूँ तो हो सकता है मैं 53 का सी ना बोल के अगर किसी वीडियो में मैंने एक क्वेश्चन में बोला हो ए है तो वो मत, वो नहीं है, सबका कोशिश कर रही हूँ मैं ठीक से बोलूँ, बट कहीं मिस्टेक हो जाए तो आप लोग प्लीज़ देख लीजिएगा, जो राइट लगाया हुआ है मैंने वही है आंसर, ठीक है। थोड़ा सा कॉपरेट कर लीजिएगा। मैंने नया नया वीडियो बनाना शुरू किया है बट उतना मुझे नॉलेज नहीं है और मैं उतना मतलब अच्छे से नहीं कर पा रही हूँ, वीडियो बना पा रही हूँ मैं, क्योंकि सीख ही रही हूँ खुद अभी। तो चलिए देखते हैं। 55 का है आपका डी, ठीक है, और 56 का आपका है सी। अब ये थोड़ा लॉन्ग है एकदम, तो कुछ देर मैं रख देती हूँ दो तीन सेकंड के लिए, ताकि आप रीड करके अच्छे से पढ़ सको इसको।
तो इसका आंसर है ए, ठीक है, 57 का। अब आते हैं 58 पे। तो 58 पे है आपका सी, आंसर है सी। और 59 का है आपका बी, ठीक है। और 60 का है ए, और 61 का है आपका डी, ठीक है। उसके बाद है 62 का आपका है सी, और 63 का है सी। और ये पढ़ लेते हैं थोड़ा 64 का, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ें इसको। ठीक है, इतना देर में तो मैंने ही पढ़ लिया, आपने भी पढ़ लिया होगा। हम्म, तो इसका आंसर है आपका ए, ठीक है। और 65 का है आपका डी। और अब यहाँ कवर करने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग 66 और 67। और मैं अभी बीच-बीच में बोल बोल के क्यों कर रही हूँ, क्योंकि आपको भी बोरिंग ना हो वीडियो देखने में। मैंने इससे पहले अपलोड किया, मुझे लगा कि शायद वो ब्लैंक बस क्वेश्चन पेपर डालना बोरिंग हो जाएगा। और आप सोच रहे होंगे कि मैं पढ़ के क्यों नहीं बताती हूँ, तो मैं आगे आपको बता रही हूँ क्यों नहीं मैं पढ़ रही हूँ। 66, ठीक है, 66 का है आपका डी, 67 का है बी, ठीक है। और 68 का और 69 का आप देखें तो मैं पूरा क्वेश्चन पढ़ के एक आंसर बताऊं, वैसे करने में क्या होता है कि आपको नहीं कवर, कवर नहीं हो पाएगा। मैं ज़्यादा पेपर्स कवर सॉल्व नहीं कर पाऊँगी, बहुत टाइम लग जाता है। मैंने बाकी को, बाकी का वीडियो भी देखा है लोगों का, तो बहुत टाइम लग जाता है। 10 को सॉल्व करने में ही पढ़ते रीड करो, तो ऐसा क्या है ना, सॉल्व पेपर देने से आपको हेल्प होगा। तो चलिए 68 का है, अभी तक आपने पढ़ लिया होगा। 68 का है डी, 69 का है ए, ओके। अब आया 70, 70 का है हमारा डी। लगभग इतना ही एक से दो पेपर कवर करने में ही मुझे 24 मिनट हो चुके हैं। होप आगे भी मैं कवर करूं, बट दूसरे वीडियो में ये, क्योंकि बहुत लॉन्ग हो जाएगा वीडियो और आप लोग देख नहीं पाओगे। और 71 का है आपका डी, और 72 का है बी, ठीक है। अब ये थोड़ा लंबा हो जा रहा है, तो ये क्वेश्चन आप पढ़े आराम से।
छोटे वीडियो क्या होते हैं, पाँच दस मिनट ठीक लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट, उससे ज़्यादा ना इंसान इरिटेट होने लगता है। कितना ही अच्छा क्यों ना वीडियो कोई भी डाले, बट इरिटेट होके छोड़ देता है। तो इसीलिए मैं चाहती हूँ पाँच ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट का बनाऊँ और बस इंसान भी इंटरेस्ट होके पूरा देखे और हेल्प भी मिले। तो खैर ये वीडियो आप, आपका लंबा हो जाएगा। होप आपने इतनी देर में पढ़ लिया है ये क्वेश्चन। तो ये देखिए इस तरह से इसका है सेवेंटी थ्री का सी। ओके, होप आपने पढ़ लिया होगा। सेवेंटी फोर भी, हाँ तो सेवेंटी फोर भी हो गया। अब ऑलमोस्ट ये कवर हो जाएगा हमारा। सेवेंटी फोर का है बी, ठीक है। अब सेवेंटी फाइव देखते हैं। सेवेंटी फाइव का है ए, सेवेंटी सिक्स का है आपका ए, ठीक है। और number of person required in the form of trade union seven, ये सेवेंटी सेवन का है आपका बी, ठीक है। ए नहीं है, प्लीज़ ए नहीं है, गलती से लगा दिया मैंने, इसका आंसर है बी, ठीक है। और सेवेंटी एट का है बी, सेवेंटी एट का क्वेश्चन पढ़ ले, आंसर बी है। सेवेंटी नाइन का है आपका, सेवेंटी नाइन का होप क्वेश्चन पढ़ लिया आपने। सेवेंटी नाइन का है डी, और एट्टी और एट्टी वन का आप पढ़ें। अगर मेरी आवाज़ थोड़ी इरिटेटिंग लगे आपको वीडियो के साथ तो आप म्यूट कर सकते हैं, ये आपके पास बेस्ट ऑप्शन, ऑप्शन है। <laughs> तो एट्टी, एट्टी वन, तो एट्टी का है ए और एट्टी वन का भी है ए, और एट्टी टू का है ए, एट्टी थ्री का है बी, और एट्टी फोर नहीं किया हुआ है उसे छोड़ दे, जो जिसमें राइट नहीं लगा है वो, वो छोड़ दें आप। एट्टी फाइव का है बी, ठीक है। तो जिसमें नहीं लगाया वो, वो एक्चुअली मैंने जो question download, question paper download करके आंसर जो डाउनलोड किया ना, तो उसमें कुछ नहीं था, मतलब ब्लैंक था वो, तो इसलिए मैंने इसका सॉल्व भी नहीं किया, मतलब मैं भी बहुत लेज़ी हूँ। सो एट्टी फाइव का आप लोगों ने देख लिया। हम्म, तो एट्टी सिक्स का आपका ये देखिए, और एट्टी सेवन, एट्टी एट भी देख ले। एट्टी सेवन का है आपका सी, एट्टी एट का है ए, ठीक है। एट्टी नाइन और नाइन्टी का देख लेते हैं।
होप आप लोगों ने रीड कर लिया। ए है आंसर और 89 का है सी, ठीक है। अब आते हैं ट्वेंटी, सॉरी नाइन्टी टू पे। तो 92 का है डी। प्लीज़ हाँ, मैंने थोड़ा गंदा किया हुआ है, कचरा करके लिखा हुआ है, बट इवन इसका आंसर है आपका डी। आंसर इसमें कोई भी गलत नहीं मार्क किया हुआ है, सब राइट ही किया हुआ है, ठीक है। 93 का है आपका बी, 94 का है आपका सी, 95 का है ए और 96 का है, 96 पढ़ ले बी। यप्पी, अब आ गया हमारा सेवेंटी, ए सॉरी मैं इतना कंटिन्यू देख रही हूँ ना, मेरे से ना मतलब बोला नहीं जा रहा है देख के भी। तो 97 का है सी, 98 का है बी, 99 का है बी और 100 का है आपका ए। तो ये देखिए इस तरह से आप स्क्रीनशॉट करके भी रख सकते हैं। तो फाइनली हमें थर्टी मिनट्स लग गए और हमने दो पेपर सॉल्व किए। सोचिए अगर मैं पढ़ पढ़ के आपको बताती तो न जाने और कितना टाइम लगता। एनीवेज गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब करें, आपको थोड़ा सा भी हेल्प हो रहा है तो मेरी भी हेल्प हो जाएगा चैनल को ग्रो करने में। तो थोड़ा सा और मुझे भी सपोर्ट कर दें आप लोग। अब थोड़ा देख लेते हैं कि कितना बचा है, ठीक है। तो जिन लोगों को क्वेश्चन पेपर सच में बहुत ये है कि सॉल्व वाला दूँ मैं, तो प्लीज़ आप लोग मुझे टाइम दीजिए। आपके एग्ज़ाम से एक हफ्ते पहले मैं सारा करके डाल दूँगी इसमें। ये बस अब आई थिंक दो या तीन बचे हैं, तो ये वाले बचे हैं 2017 मार्च वाले हैं ये। इसको भी मैं कल ज़रूर अपलोड करूँगी। Till then bye bye, take care.